ये मोमेंट मेरी माँ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो मुझे अपने कलेजा का टुकड़ा समझती हैं। मैं आपको बता नहीं सकता मैं अभी क्या फील कर रहा हूं। कहते कहते गला रूंध जाता है। जी हाँ, अपनी मां से बातचीत करने के बाद भारत के लिए पहला क्रिकेट टेस्ट मैच खेल रहे गोपालगंज Bihar के mukesh kumar की यही स्थिति थी। बीसीसीआई ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें mukesh kumar अपनी मां से बातचीत करते हैं और जो बातचीत होती है, जो सबसे खास बात है उस वीडियो की, कि वो बातचीत भोजपुरी में होती है, अपनी भाषा में होती है। वो माँ से भोजपुरी में बात करते हैं और इस वीडियो को बीसीसीआई ने जारी किया है। पूरे वीडियो पर मैं आज आपसे बातचीत करूंगा, लेकिन बहुत ही भावुक कर देने वाला वीडियो है। और जो आप कहते हैं ना कि जो आप सपने देखते हैं उसका पीछा करते हैं और जब आप उसे अचीव कर लेते हैं तो जो भाव आपके मन में आते हैं, यही भाव mukesh kumar का है। उनकी माँ उसी तरह से मानो दूर से ही उसे थपथपा रही हों, इस तरह का एहसास जो है इस वीडियो के जरिए जो है आपको मिलता है। पूरे वीडियो पर बात करूंगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 22SCOPE और मैं हूं राकेश रंजन। Bihar के mukesh kumar जो बंगाल के लिए रणजी ट्रॉफी खेलते हैं, उन्होंने वेस्टइंडीज के खिलाफ अपना टेस्ट डेब्यू किया है और इसके बाद बीसीसीआई ने पहले दिन के खेल की समाप्ति के बाद mukesh kumar का एक वीडियो बनाया है और उसे जो है सोशल मीडिया पर जारी किया है। उस वीडियो की मैं सारी बातें करूंगा, लेकिन सबसे पहले मैं पहुंचना चाहूंगा वहां जहां वो अपनी मां से बातचीत कर रहे हैं। बहुत ही भावुक बातचीत है। बेटा कुछ जब अचीव कर लेता है और उसके बाद जब माँ से बात करता है तो वो सारी बातें हैं, इसलिए मैं सबसे पहले वही आपको बताना चाहूँगा। mukesh kumar वो फ़ोन को लेते हैं और इस तरह से अपने सामने रखते हैं और कहते हैं, हाँ माँ प्रणाम। इसी यहीं से बातचीत की शुरुआत होती है और उसके बाद माँ की आवाज़ आती है, खुशी रहा हमर बाबू, जो अब आमतौर पर Bihar Jharkhand में लोग अपने बच्चे को कहते हैं, बेटे को कहते हैं बाबू, तो वही कहती हैं खुशी रहा हमार बाबू। इसके बाद फिर mukesh kumar जो है वो बात को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि तू जे ई पूजा पाठ करत रहलू ना, ये कहते कहते जो है मतलब उनका गला रूंध सा जाता है और वो अपनी बातों को बाहर नहीं निकाल कर ला पाते हैं। हालांकि वो कुछ बोल ज़रूर रहे हैं, तो वो इस पर माँ कहती है, बहुत खुशी के बाद बा-, वो इस तरह की बातें करती हैं।
इसके बाद mukesh kumar बताते हैं कि आज खेले के चांस मिलल बाटे। ये बात वो अपनी माँ को बताते हैं, टेस्ट डेब्यू। हालांकि माँ इस, इन चीज़ों को शायद न समझ पा रही हो कि टेस्ट डेब्यू क्या होता है, लेकिन वो ये ज़रूर कहते हैं कि ऐसे ही बढ़त रहा, मैंने ऐसे ही बढ़त रहा, आगे बढ़ते रहो, जो एक हर माँ की कामना होती है। तो ये जो बातचीत है ये भोजपुरी में है और इस बातचीत के बाद ही mukesh kumar ये बातें कहते हैं कि ये जो मोमेंट है वो मेरी माँ के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है और वो मुझे अपना कलेजा का टुकड़ा समझती हैं। आप सभी को मालूम होगा कि mukesh kumar के पिता अब इस दुनिया में नहीं हैं और माँ से वो बातचीत कर रहे हैं, तो ये बहुत ही भावुक कर देने वाला पल है। और ये बिल्कुल सही कहा उन्होंने कि मैं ये अब बता नहीं सकता कि मैं अभी क्या फील कर रहा हूँ। और इसके आगे जब वो बोलते हैं तो आवाज़ मानो उनके गले में ही अटक जा रही हो, वो चेहरे का एक आप भाव देखेंगे जिसमें वो हंसने की कोशिश करते हुए दिखाई देते हैं और फिर जो है वो कहते हैं कि मेरे हाथ कांप रहे हैं अभी। तो ये बातें जो है उनके आवाज़ से वो आती है, बातें जो हम सुन पाते हैं। और उसके बाद जो है वो कहते हैं कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं क्या कहूँ। फिर वो कहते हैं कि मैं खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। तो वाकई ये बहुत खुशी की बात है, जो सपना आपने देखा था उसे आपने पूरा किया। और जो क्रिकेट का सर्वोच्च और बेस्ट फॉर्मेट माना जाता है वो टेस्ट क्रिकेट को ही माना जाता है और मुकेश ने टेस्ट क्रिकेट में ही डेब्यू किया है। अगर इस वीडियो पर ही हम वापस लौटें और शुरुआत की बात करें तो ये जो वीडियो होता है, है उसकी जो शुरुआत होती है वो दरवाजे पर नॉक होता है और गेट जो है वो mukesh kumar खोलते हैं और फिर जो है वो आने वाले को कहते हैं आइए, और फिर वो वीडियो अंदर की ओर जाता है। जो बिछावन है वहाँ पर एक आपको अटैची जैसी चीज़ दिखाई देती है, लेकिन वो वहाँ रुकते नहीं, उससे आगे लेकर जाते हैं और वो कैप उठाते हैं, टेस्ट कैप जो उन्हें मिला है, और वो टेस्ट कैप जो है वो दिखाते हैं कि देखिए ये मुझे मिला है और आज मेरी ज़िंदगी का सबसे इम्पॉर्टेंट दिन है और अश्विन भाई ने मुझे ये दिया है। पहले आज मैंने टेस्ट डेब्यू किया है और आज शाम में जो है माँ से बातचीत हुई। ये बातें जो है इस वीडियो में mukesh kumar ने कही हैं। तो एक बहुत ही भावुक कर देने वाला वीडियो है ये, तो मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए, इस वीडियो के बारे में बातचीत करनी चाहिए। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। mukesh kumar को उनके आगे के क्रिकेट करियर के लिए हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं। अभी आपसे अनुमति चाहूँगा, इजाज़त दें, नमस्कार।